स्वागत है आपके अपने चैनल K2 fantasy sports में। Road safety T20 world series India legend versus South Africa legend, date 10 सितंबर 2022, टाइम शाम के साढ़े सात बजे। मैच नंबर एक मैच वेन्यू की बात करें तो ग्रीन पार्क कानपुर इंडिया में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, ग्रीन पार्क स्टेडियम कानपुर का विकेट मिट्टी के प्राकृत के कारण धीमा और नीचा माना जाता है। बल्लेबाजी के अनुकूल होने के अलावा यहाँ की सतह गति की कमी के कारण स्पिनर की अधिक सहायता करती है। पहली पारी का औसत स्कोर लगभग 160 रन रहा है। वेदर रिपोर्ट की बात करें, मैच के दिन तापमान पचासी दशमलव दो परसेंट आर्द्रता और चार किलोमीटर प्रति घंटा हवा की गति के साथ बत्तीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। खेल के दौरान वर्षा की दस परसेंट संभावना है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा। Toss and playing eleven batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। अगर आपको video अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वेन्यू स्कोरिंग स्टेट्स की बात करें तो टोटल मैच एक खेला गया, बैटिंग फर्स्ट वाले एक मैच जीते हैं, बॉलिंग फर्स्ट वाले जीरो मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर एक सौ सैंतालीस है, सेकेंड इनिंग एवरेज स्कोर एक सौ अड़तालीस है, हाईएस्ट टोटल एक सौ अड़तालीस है तीन विकेट के नुकसान पे और हाईएस्ट चेस्ट भी है एक सौ अड़तालीस तीन विकेट के नुकसान पर। India legend cricket team injury की बात करें तो अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। South Africa legend cricket team injury की बात करें तो इसका भी अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। विनर प्रेडिक्शन की बात करें तो हाल के मैचों में इंडिया लेजेंड की फॉर्म काफ़ी अच्छी है, संभवतः वे इस मैच को जीतेंगे। India legend versus South Africa legend head to head की बात करें तो इंडिया लेजेंड एक मैच जीते हैं जबकि साउथ अफ्रीका लेजेंड जीरो मैच जीते हैं। इंडिया लेजेंड टीम की बात करें तो पहले ट्रिपल वन, फिर लॉस और आखिरी में एक वन। सचिन तेंदुलकर टीम का कैप्टन है जो तेईस बॉल पर तीस रन की पारी खेले थे, बयालीस बॉल पर पैंसठ रन की पारी खेले, सैंतीस बॉल पर साठ रन की पारी खेले, नौ बॉल पर नौ रन की पारी खेले थे और आखिरी में छब्बीस बॉल पर तैंतीस रन की पारी खेले थे। एन ओझा की बात करें तो यह विकेट कीपर है जो इक्यावन बॉल पर पंचानवे रन की पारी खेले, आठ बॉल पर चार रन की पारी खेले तो उनहत्तर बॉल पर एक सौ चालीस रन की पारी खेले, उन्नीस बॉल पर बीस रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। सुरेश रैना पाँच बॉल पर तीन रन की पारी खेले थे, तीन बॉल पर दो रन की पारी खेले, सात बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेले, दस बॉल पर सत्रह रन की पारी खेले थे और आखिरी में छः बॉल पर चार रन की पारी खेले थे। युवराज सिंह इकतालीस बॉल पर साठ रन की पारी खेले थे, बीस बॉल पर उनचास रन की पारी खेले, बाईस बॉल पर बावन रन की पारी खेले थे, इक्कीस बॉल पर बाईस रन की पारी खेले और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। यह अपने टीम के लिए बॉलिंग किए थे जो लगातार दो मैच में यह बॉलिंग नहीं किए। अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। यूसुफ पठान की बात करें तो बाईस बॉल पर पैंतालीस रन की पारी खेले तो उन्नीस बॉल पर इक्कीस रन की पारी खेले, दो बॉल पर सॉरी एक बॉल पर छः रन की पारी खेले थे, चालीस बॉल पर अस्सी रन की पारी खेले और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। पहला मैच में दो विकेट निकाले, अगला मैच में विकेट लेस रहे थे, फिर लगातार दो मैच में तीन तीन विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। एस बिनी की बात करें तो चार बॉल पर तीन रन की पारी खेले थे, चौदह बॉल पर पच्चीस रन की पारी खेले, फिर बैटिंग का चांस नहीं आए थे, सात बॉल पर दस रन की पारी खेले और आखिरी में सैंतीस बॉल पर पचपन रन की पारी खेले थे। यह लगातार दो मैच में एक एक विकेट निकाले, अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। इरफान पठान की बात करें तो इक्कीस बॉल पर छप्पन रन की पारी खेले थे, दस बॉल पर इक्कीस रन की पारी खेले, तीन बॉल पर आठ रन की पारी खेले थे और आखिरी दो मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। पहला मैच में एक विकेट निकाले, फिर अगला दो मैच में यह दो दो विकेट निकाले थे, फिर एक विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। हरभजन सिंह की बात करें तो लगातार चार मैच में यह विकेट लेस रहे थे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। पी ओझा की बात करें तो लगातार दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे और फिर लगातार दो मैच में एक एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। अब अघोनी की बात करें तो पहला मैच में विकेट लेस रहे थे, अगला मैच में एक विकेट निकाले, फिर तीन विकेट निकाले थे और आखिरी दो मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। अम पटेल की बात करें तो पहला मैच में दो विकेट निकाले थे, अगला मैच में विकेट लेस रहे, फिर दो विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। बेंच प्लेयर की बात करें तो एस बद्रीनाथ है, विनय कुमार है, अभिमन्यु मिथुन है, राहुल शर्मा है, राजेश पवार है। साउथ अफ्रीका लेजेंड टीम की बात करें तो पहले लॉस, फिर विन, लॉस, विन और आखिरी में एक लॉस। एम वैन विक की बात करें तो यह विकेट कीपर है जो सैंतालीस बॉल पर तिरपन रन की पारी खेले थे, बासठ बॉल पर उनहत्तर रन की पारी खेले, पैंतीस बॉल पर अड़तालीस रन की पारी खेले थे, इकतीस बॉल पर छियालीस रन की पारी खेले और आखिरी में पाँच बॉल पर दो रन की पारी खेले थे। ए पुटीक की बात करें तो चार बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, चौवन बॉल पर बेरासी रन की पारी खेले थे, पैंतीस बॉल पर इकतालीस रन की पारी खेले, बाईस बॉल पर तेईस रन की पारी खेले थे और आखिरी में छियालीस बॉल पर उनतालीस रन की पारी खेले थे। ए पीटरसन की बात करें तो सत्ताईस बॉल पर सत्ताईस रन की पारी खेले थे, फिर बैटिंग का चांस नहीं आए थे, छह बॉल पर सात रन की पारी खेले, अट्ठारह बॉल पर इकतीस रन की पारी खेले तो और आखिरी मैच में जीरो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे। जे रोड्स की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है जो तेरह बॉल पर बीस रन की पारी खेले थे, सात, सात बॉल पर चार रन की पारी खेले, फिर बैटिंग का चांस नहीं आए थे, इक्कीस बॉल पर बाईस रन की पारी खेले थे और आखिरी में सात बॉल पर सत्रह रन की पारी खेले थे। जेड डे ब्रायून की बात करें तो ग्यारह बॉल पर सात रन की पारी खेले थे, फिर बैटिंग का चांस नहीं थे, छह बॉल पर दस रन की पारी खेले, फिर बैटिंग का चांस नहीं थे और आखिरी में चौदह बॉल पर पंद्रह रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह विकेट लेस रहे थे, अगला मैच में एक विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे, फिर दो विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। जे बोथा की बात करें तो लगातार दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे, अगला मैच में एक विकेट निकाले, फिर दो विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। बी फिलंदर की बात करें तो बारह बॉल पर सोलह रन की पारी खेले थे, सत्रह बॉल पर इक्कीस रन की पारी खेले, नौ बॉल पर अठारह रन की पारी खेले थे, पच्चीस बॉल पर तैंतीस रन की पारी खेले और आखिरी में चार बॉल पर तीन रन की पारी खेले थे। यह लगातार दो मैच में विकेट लेस रहे थे, फिर अगला मैच में एक विकेट निकाले और आखिरी दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे। जी क्रूगर की बात करें तो पहला मैच में विकेट लेस रहे थे और आखिरी चार मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। ई लेई की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले, फिर अगला मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे, फिर लगातार दो मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। टी टसबला की बात करें तो पहला मैच में यह विकेट लेस रहे थे, अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे, फिर तीन विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। एम एन ई टी की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले, अगला मैच में दो विकेट निकाले थे, फिर विकेट लेस रहे, फिर दो विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। बेंच प्लेयर की बात करें जे रुडोल्फ को रखे हैं, हेनरी डेविस को रखे हैं, लांस कुनुसनर को रखे हैं, जोहन वंडर वात को रखे हैं। फाइनल टीम के अपडेट आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा। Toss and playing eleven batting order के लिए telegram channel जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। अगर आपको video अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप तक नए video का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे।
प्लेयर की बात करें तो विकेट कीपर से एम वैन विक को रखें और एन ओझा को रखें हैं। बैट्समैन से युवराज सिंह को रखें, सचिन तेंदुलकर को रखें, ए पुटी को रखें। ऑलराउंडर से यूसुफ पठान को रखें, बी फिलेंडर को रखें और इरफान पठान को रखें। बॉलिंग से एम एनएटी को रखें, एम घोनी को रखें और जी क्रूगर को रखें। कैप्टन की बात करें तो कैप्टन युवराज सिंह है और वाइस कैप्टन इरफान पठान है। टीम प्रीव्यू की बात करें तो कैप्टन युवराज सिंह है और वाइस कैप्टन इरफान पठान है। ये फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, फाइनल टीम आफ्टर टॉस के बाद दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है।